केंद्र सरकार ने टेक्सटाइल सेक्टर के लिए मिले सड़सठ प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के आवेदनों में से इकसठ को मंजूरी दे दी है और इन आवेदनों के जरिए उन्नीस हजार करोड़ रुपए के निवेश का प्रस्ताव है। आपको बताएं, सरकार ने पिछले साल दिसंबर में man made fabrics apparel, MMF fabric और टेक्निकल टेक्सटाइल जैसे तमाम प्रोडक्ट्स के लिए PLI स्कीम लॉन्च की थी। इस स्कीम का लक्ष्य भारत की टेक्सटाइल उत्पादन और एक्सपोर्ट क्षमता को बढ़ाना है। इस स्कीम को पिछले साल कैबिनेट से मंजूरी दी गई थी। और शो में स्वागत करते हैं, हमारे साथ शामिल हैं टेक्सटाइल सचिव उपेंद्र प्रताप सिंह। उपेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, इस PLI स्कीम को कैसा रिस्पांस मिला है?
जो हमने PLI स्कीम लॉन्च की वो मैनमेड फाइबर और टेक्निकल टेक्सटाइल के लिए, मैनमेड फाइबर में अपैरल गारमेंट्स और फैब्रिक्स के लिए भी। तो इस स्कीम का रिस्पांस बहुत अच्छा रहा है। हमारा स्कीम दो पार्ट्स में था, पार्ट वन स्कीम और part two scheme. Part one scheme में वैसी कंपनियों ने आवेदन किए जिन्होंने ये मंशा जाहिर की है कि वो कम से कम 300 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे और 600 करोड़ से कम से कम टर्नओवर लाएंगे परफॉर्मेंस ईयर वन में। और इसी तरह जो पार्ट टू में उन कंपनियों ने एप्लीकेशन दिया है जो 100 करोड़ से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, 100 से 300 करोड़ के बीच, और जिनका टर्नओवर मिनिमम 200 करोड़ होगा परफॉर्मेंस ईयर वन में। तो इन दोनों part one and part two मिला के कुल सड़सठ कंपनियों, 67 कंपनीज ने अप्लाई किया। पंद्रह कंपनियों ने पार्ट वन में अप्लाई किया है, बावन कंपनियों ने पार्ट टू में अप्लाई किया है। ये एप्लीकेशंस ऑनलाइन उन्होंने सबमिट किए थे, दो महीने का समय दिया गया था, फर्स्ट जनवरी 2022 से लेके 28 फरवरी 2022 तक। उसके बाद हमने ये सारे एप्लीकेशंस की स्क्रूटनी की और उस स्क्रूटनी के बाद सिलेक्शन कमेटी की दो मीटिंग होके इसमें से अभी 66 कंपनियों में से 61 एप्लीकेशंस को मंजूरी दे दी गई है। और ये जो 61 कंपनियां हैं वो कुल जो हैं वो करीब 19,000 करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट अगले दो साल में करेंगी।
उपेंद्र प्रताप जी, एक और बात आपसे समझना चाह रहे थे, PLI स्कीम के तहत जिनका चुनाव हुआ है उनका टर्नओवर क्या होगा और कितनी नौकरियां पैदा होंगी इससे?
देखिए, जो अभी प्रोजेक्शंस कंपनी ने दिए हैं उसके अनुसार उनका टर्नओवर अगले पाँच साल में करीब एक लाख पचासी हजार करोड़, जो हमने इकसठ कंपनियों को अप्रूव किया है उसमें से one lakh eighty five thousand crore के आसपास का टर्नओवर होगा and two lakh forty thousand plus job create होंगे।
और सर, जो इसका बजट है, PLI का बजट, इसका इस्तेमाल किस प्रकार से किया जाएगा?
देखिए, जो अभी जो कंपनियों ने जो प्रोजेक्शंस किया है उसके बेसिस पे करीब 6,600 करोड़ का आउटगो होगा, इंसेंटिव आउटगो होगा। इसका मतलब है कि अभी भी हमारे पास करीब 4,000 करोड़ की किट्टी उपलब्ध है। तो अभी उस पर चर्चा चल रही है, अभी मंत्रालय में चर्चा हुई है, उसके बाद एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरीज बनी हुई है कैबिनेट Secretary की अध्यक्षता में, वहाँ चर्चा होगी कि हम उस 4000 करोड़ को कैसे उसका उपयोग करेंगे, इस पर अभी चर्चा चल रही है।
उपेंद्र जी, हमने देखा कि सरकार ने कॉटन से इंपोर्ट ड्यूटी भी हटाई है, इसका कैसा असर देखते हैं आप?
सर्टेनली uh, इससे पूरे जो पूरी टेक्सटाइल वैल्यू चेन है, स्पिनिंग से लेके जो लोग प्रोसेसिंग वीविंग में हैं, सबको फ़ायदा होगा, क्योंकि कॉटन के प्राइसेज जो हैं वो लगातार ही जब से इवन नया कॉटन अराइव किया अक्टूबर में, तब से कॉटन प्राइसेज बढ़े बढ़ते ही जा रहे हैं। वैसे कॉटन प्राइसेज जो हाई हैं उसके फ़ायदे भी हैं, किसानों को इस बार बहुत अच्छा प्राइस मिला है। लेकिन और दूसरी बात यह है कि कॉटन प्राइसेज केवल इंडिया में हाई नहीं है, कॉटन प्राइसेज जो है वो वर्ल्ड ओवर हाई है। लेकिन इंडिया में हमेशा हमारी इंडस्ट्री को फ़ायदा रहता था, हमारे प्राइसेज करीब 10% कम हुआ करते थे, लेकिन अभी हमारी प्राइसेज भी वही हो गई है जो इंटरनेशनल प्राइसेज हैं। तो ये जो 11% इंपोर्ट ड्यूटी हटाया गया है, इससे जो कंपनियां बाहर से इंपोर्ट करना चाहेंगी कॉटन, वो भी इंपोर्ट करेंगी। विशेषकर ईएलएस कॉटन, जो एक्स्ट्रा लॉन्ग स्टेपल कॉटन हमारे कंट्री में उसकी उपलब्धता कम है, कम उगाया जाता है, वो भी इंपोर्ट हो पाएगा। और साथ में जो डोमेस्टिक मार्केट में जो अभी प्राइसेज हैं वो प्राइसेज भी पे भी असर पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि कॉटन के जो रॉ कॉटन के प्राइसेज जो हैं वो थोड़े मॉडरेट होंगे। उसके चलते जो सब्सिक्वेंटली कॉटन यार्न के प्राइसेज और अप टू गारमेंट्स उसके प्राइस में भी आ, कमी आएगी।
उपेंद्र जी, हमने पीएम मित्र स्कीम में ये देखा कि टेक्सटाइल पार्क की जो योजना है उसको लेकर काफी अच्छा रिस्पांस मिला है। राज्यों की तरफ से कितनी दिलचस्पी दिखाई गई है और आने वाले समय में उस दिशा में कितना आगे बढ़ेंगे?
देखिए, पीएम मित्रा स्कीम जैसा कि आप जानते हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी का जो फाइव एफ का कंसेप्ट है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, उस पर बेस्ड है। ये हमको साइज और स्केल देगा पीएम मित्रा स्कीम, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट को भी घटाएगा। इस स्कीम में रिस्पांस बहुत अच्छा रहा है। हमने कैबिनेट के अप्रूवल के बाद गाइडलाइंस इशू की थी। स्टेट से हमने प्रिलिमिनरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट सबमिट करने को कहा था, 15 मार्च का समय दिया था।
इस 15 मार्च के, की समय सीमा के अंदर करीब 13 राज्यों ने हमें 17 प्रस्ताव भेजे हैं। इन प्रस्ताव को अभी हम स्क्रूटनाइज कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास सात पार्क की कैबिनेट की मंजूरी मिली हुई है, तो हम इनको प्रायोरिटाइज करेंगे, शॉर्टलिस्ट करेंगे चैलेंज मेथड से। जो हमने उनको इन्फॉर्मेशन मांगे थे। लैंड तो नॉन नेगोशिएबल है कि हज़ार एकड़ ज़मीन तो उपलब्ध होनी ही चाहिए, contiguous encroachment free land. But उसके अलावा बाकी चीज़ें हैं जैसे कनेक्टिविटी है, road connectivity, rail connectivity, port connectivity, air connectivity, या जो दूसरी चीज़ें हैं वहाँ टेक्सटाइल रॉ मटेरियल कहाँ अवेलेबल है, वहाँ की जो पॉलिसी है टेक्सटाइल की वो कितनी सूटेबल है, वाटर की अवेलेबिलिटी, प्राइसिंग, पावर की अवेलेबिलिटी, प्राइसिंग, इस तरह से बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पे उनको अभी इवेलुएट किया जा रहा है।
बहुत धन्यवाद करेंगे उपेंद्र प्रताप सिंह हमसे बातचीत करने के लिए। तो टेक्सटाइल सचिव उपेंद्र प्रताप सिंह टेक्सटाइल में PLI स्कीम पर हमें और ज्यादा जानकारी दे रहे थे। बहुत धन्यवाद।